ऐलो फ्रेंड्स, राधे राधे कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे मेरे पास बहुत टैम से एक रेक्वेस्ट आ रही थी हाइड हेंकी साड़ी टकेंग का एक मेरी बहुत प्यारी विविवर्स है हैं जो बहुत टाइम से मेरे को रिक्वेस्ट कर रही थी हाइड हैं की साड़ी टकिंग का वीडियो दिखाऊंगी और आई होग कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आए वीडियो को एड तक जरूर देखेगा और पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर सेंके टकिंग के साथ साथ साड़ी वियर की रिक्वेस्ट भी थी जो की वो भी कंप्रीट कर रही हूँ हम साड़ी को पकड़ेंगे और जो फोल वाला हिस्सा होता है फोल वाली साइड को हम नीचे रखेंगे जहां पर लगी होती है और उपर वाली साइड को हम फ्रंट से पकड़ते हुए आगे से टक करना स्टार्ट करेंगे आगे की साइड से और एक सरकल गुमाते हुए टक करते हुए आगे लियाएंगे जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरह से हम पीछे से टक करते हुए अच्छे से आगे की साइड लियाएंगे और मैंने पहले जो चाहें पेटी कोड पहन सकते हैं शेफ प्यर में फिटिंग अच्छी आती है और अब यहां पे हम आगे की जो घूम वाली जो प्लेटे होती हैं उनका हिस्सा छोड़ते हुए उतना साड़ी को छोड़ते हुए हम पल्ला इस तरह से खटा कर लेंगे और पीछे की सैट से पल्ला लाएंगे क्योंकि हुए सबसे पहले पल्ला सैट करना होता है बाद में हम आगे की प्लेटे सैट करते हैं इस तरह पल्ले को लेकर लेफ शोल्डर पर रखेंगे और चेक करेंगे कि हमें कितना लंबा पल्ला चाहिए आप अपने इसाब से लंबा छोटा पल्ले को adjust कर सकते हैं और जितना भी आपको लंबा पल्ला चाहिए उसको हम left shoulder से देखते हुए उतनी length हम पल्ले की छोड़ देंगे और यह जो side वाला border है इसको हम बस roughly tuck कर लेंगे side में और उसके बाद हम पल्ले को set करेंगे पल्ले की plate बनाएंगे अब हम पल्ले की किनारी वाली side को पकड़ेंगे एक हाथ में hold करेंगे अंगूठे और finger की मदद से और दूसरे हाथ से हम border को आगे पीछे करते हुए plate set करेंगे plate बनाएंगे यह बहुत जादा मुश्किल नहीं होता plate बनाना बस एक बार आपको हाथ में hold करना आ जाए आगे की घूम वाली plate और पल्ले की plate दोनों सेम तरीका होता है बनाने का आप एक बार बनाना सीख गए तो बहुत easy लगेगा एक बार आपको हाथ में hold करना आ जाएगा तो यह देखे बहुत भी simple है सिर्फ आगे पीछे गुमाते हुए हमें plate बनानी होती है सबसे पहले जो हमें उपर की plate है उनको बराबर करते हुए उनको एक हम pin से pin up कर लेंगे जिससे की वो हमारी plate आगे पीछे ना हो equal हो और फिर नीचे वाला जो पल्ला है उसको हम plate को set करेंगे plate बराबर करते हुए हम पल्ला आगे बढ़ाते जाएंगे और आगे की plate सेट करते जाएंगे और उसको shoulder पर रखकर pin से टक कर लेंगे पल्ले का जो उपर वाला first border है उसको खीचते हुए हम right side face को pin up करेंगे और अपने काउटिंग आप tight कर सकते हैं उसको बहुत जादा tight मत कर लेजेगा कि आपको uncomfortable feel हो बैटने उटने में भी आपको परेशानी हो तो right side face को pin up कर लेंगे कुछ लोग नाभी के उपर साड़ी पहनना पसंद करते हैं और कुछ नाभी के नीचे तो आप जैसे भी पसंद करते हैं तो उसके according आप border को उपर नीचे कर सकते हैं और फिर pin up कर सकते हैं आगे की प्लेटे बनाना स्टार्ट करेंगे right hand में हम प्लेटो को hold करेंगे thumb और आगे की two finger से आगे की two finger हम कैची की तरह यूज करेंगे उसके बीच में हम प्लेटो को पकड़ेंगे और जिस हाथ में हमने प्लेटे hold कर रखी हैं उस हाथ की moment हम नहीं करेंगे दूसरे हाथ से हम प्लेटों को आगे पीछे करते हुए सारी प्लेटे बना लेंगे ही करते ही हैं पार करते हैं... सारी प्लेटे बना लेने के बाद हम प्लेटों को बराबर करके पकड़ेंगे और उसमें पिन लगा लेंगे पिन लगा कर हम इसको सिक्योर कर लेंगे और नीचे से भी प्लेटे सही कर लेंगे उनको बराबर कर लेंगे और फिर इसको पेटी कोट के अंदर टक कर लेंगे झाल झाल साड़ी बंदकर रेड़ी है और देखिए कितनी बढ़िया बॉर्डर की शेप आई है और अब आगे चलते हैं हेंकी टकिन की और जैसे ये है आपका नॉर्मल हेंकी है हिए तो हम इसको सिंपल ऐसे ही तय बना कर इसको इस तरह फोल्ड करकर और इस तरह इसको फोल्ड कर लेंगे तो ये शेफ बन तो हम हम इसको यहां न टक करके इस तरह राइड-। हीप करेंगे पल्ले के जुम भ्ला है इसके अन्धर की साइड यानि कि हैंकी हैं की टक करें तो इस तरह हैं शर्ण ए यह यहां फे यह ब्ला हां पे हैं हो जएगा ऐसे डिजाइन कर लेंगे इसको इस तरह फोल्ड कर लेंगे लंबाई में जैसे ये टू फोल्ड किया और इसी को ऐसे लंबाई में हमने वन फोल्ड ओर कर लिया तो ये इस तरह डबल फोल्ड वाला ये जो रेक्टेंगल शेप होती है इस तरह लंबाई में ये फोल्ड होकर एक यह आपकी शेप बन जाएगी चाहें तो आप इसको इसी तरह भी टक कर सकते हैं और या फिर चाहें तो इसको थोड़ा सा उपर से फोल्ड करके थोड़ा इसको शॉर्ट कर सकते हैं ऐसे फोल्ड कर लिया इसे देखिए इस तरह फोल्ड कर लिया और इसको फिर टक कर सकते क्जा होगा कि इसकी लंध उजाएगी इस तरह डिय विसके ट्क कर सकते हैं तो यह रोगए आपका सेक्ट और बहुत ही सिंपल हैं आप डेली रुटीन में इसको ऐस kuv जब जो साडी पहन असे लो इस और उसमेंसे फिर भी अपको शो होगा लेकिन जो मोटे कपड़े की साडि होती है लेकिन जो मोटे किसी तो उसमें नहीं दिखता है ये तो ये हो गिया एक आपका सैके ni design फिर इसी को हम इस तरह यह एक फोल्ड हमने करका है रेंकी का इसको एक फोल्ड ऐसे लेंगे यह जो corner है इस corner से पकड़के एक फोल्ड इसको ऐसे करेंगे और इसी के opposite एक फोल्ड हम इसको ऐसे बैक साइड में करेंगे और फिर इसी को हम एक फोल्ड ऐसे करेंगे तो यह कुछ इस तरह की शेप बन जाएगी ये देखिए, इधर से ये ऐसी shape है, और इधर से ये इस तरह की shape है, देखिए, एक बार और देख लीजिया, जैसे कि ये है hangy, इसको हमने इस तरह ये first fold हमने किया, इसका, first fold किया, इसको यहां से ऐसे पकड़ा, center से, और यह वाला corner हमने पकड़ा, तो यहां से एक fold ऐसे किया, इस तरह हम शेप बन गई, फिर हमने इसको ऐसे opposite side में पकड़ लिया, इस तरह की shape बन गई, यह वाला जो corner है, फिर इसको ऐसे fold कर दिया, तो यह आ गई है, एक shape आपकी, तो आप इसको दोनों side से tuck कर सकते हैं, या तो आप इस side से tuck कर लिये, और या फिर आप इस side से tuck कर लिजे, आप दोनों की side से इसको tuck कर सकते हैं, यह देखे, बहुत simple सा design है, आप easily घर में इसको बना सकते हैं, बहुत hard design नहीं है, यह हो गया कीं टखिंग डिजाईञ और इसी को आप दोनों तरव से चेंज करके भी टख कर सकते हैं इक तर देंग मोदा है और एक बार इधर से टख कर लिया तो दोनों चेंज हो जाएगा यह देखिया हो गया हाइड है एक तपकिंग आपको नहीं दिख रहा होगा वीजीबल अभी नहीं होगा देखिए अब में साड़ी थधिक कि इसको इस तरह ऐसे ट्राइंगल में फोल्ड किया और फिर इसको ऐसे फिर से एक ट्राइंगल में फोल्ड करा और फिर इसको एक ऐसे ट्राइंगल में फोल्ड किया तो यह बन गया आपका डिजाइन नंबर फूर इस तरह से और चाहे तो आप इसको और छोटा कर सकते हैं वैसे इतना अच्छा लगता है इस तरह आप इसको टक कर सकते हैं और चाहे तो आप इसको इधर से भी टक कर सकते हैं यह ऐसे शेप आएगी यह देखिए और इसको यह दिया आप ऐसे लंबा टक करना चाहें तो इसको इस तरह से ऐसे लंबा टक कर सकते हैं यह वो गयान ही आपका design no.4 और four design हमारे हो चुके हैं और एक करते हैं जैसे साड़ी की फ्लेटे बना ता प्लेटे जैसे बनती है साड़ी की इस तरह से उसको हमां से fold करते रहेंगे आप इन प्लेटों को पतली भी कर सकते हैं या जादा चौड़ी करना चाहें चौड़ी भी कर सकते हैं तो इस तरह से यह देखिए यह प्लेटे बन गई है यह देखिए आप इसको ऐसे टब कर सकते हैं यह आप देख तो यह ओ गया आपका डिजाइन नम्मर फिर्थ इसे डबल फोल्ड किया और फिर इसके बाद इसको ऐसे स्क्वेर में फोल्ड कर लिया और इसको ऐसे इस तरह फोल्ड कर लिया यह देखिए कौन की शेप बन गई है जैसे कौन होता है न उस तरह की यह शेप बन गई है तो इस तरह से आप इसको यहाँ पर टब कर सकते हैं यह हो गया आपका डिजाइन नम्मर फिर्थ ठीक है यह देखिए बड़ी प्यारी शेप आ रही है बहुत ही सिम्पल है यह सिक्स डिजाइन डिजाइन मैंने आपको बताए है छे डिजाइन छे तरह के स्टाइल जो की हाइड हैंकी टकिंग है इनको आप ट्राइज जरूर करेंगा और वीडियो को फुल जरूर देखि में उमीद करती हूँ कि आप सभी ने वीडियो पूरा देखा होगा पसंद आया तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करेंगा और बैल बटन को जरूर क्लिक करेंगा और यदि आप मुझे इंस्टाग्राम पर फोलो करना चाहते हैं तो आईडि आपको शो हो रही है आप उसमें मुझे फोलो कर सकते हैं और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू फोर वाचिंग फ्रेंड्स